Hey guys welcome back to Mr.Vyas और after long time के बाद में वीडियो बना रहा हूँ जो कि बहुत ही long time से pending था last two and half months से शायद ही अमने कुछ जादा videos upload किये हैं लेकिन now I'm back so I'm starting making more and more videos तो चलिए guys आज उसी शुरुवात के इंदर में आपसे share करने वाला हूँ keyword golden ratio KGR technique जो कि basically Doug Cunning ने invent की है और यह कहीने कही जादा effective है अगर आपके post को specially जो ने blogger होते हैं वो अगर अपने post को within 24 hours रहें करवाना चाहते हैं तो आज का video आपसे बहुत ही जादा important है आज मैं आपको technique सिखाऊंगा कल आपको proofs with earning दिखाऊंगा तो बने रही है इस channel पर और अभी धमाकेदार बहुत सारे वीडियो जाने वाले हैं तो चले गाइस बात करते हैं कि यह technique क्या है कैसा ही काम करते हैं और क्यों यह effective हैं लेकिन अगर हमारे channel पर नहीं है तो guys आणको subscribe कर दीजे वीडियो को like कर दीजे तो कि past two months पर मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया लेकिन हमारे साथ 6000 प्लस लोग जुड़ चुके हैं तो चले guys without wasting time चलते है desktop की screen पर anyways guys सबसे पहले मैं बात करूँगा कि अगर आप हमारे channel पर नहीं है और चाहते है blogging से related free of cost में blogging का 9 day program जोइन करना आप यहां पर email id प्रोवाइड के आपको 9 days के 9 emails आएंगे तो चले guys बात करते हैं इसको यूज करने के लिए free of cost टेक्निक है क्या आपको करना है सबसे पहले चीज आपकी browser के इंदर free के extensions होने चाहिए जैसे कि हमारे के इसके इसके इंदर में keyword look up और keyword surfer का use करता हूँ अगर आपके पास यह नहीं है guys डाल सकते हैं otherwise हमारा सबसे best and free of cost tool आप uber suggest को भी use कर सकते हैं इसके बाद guys आपको क्या करना है इसमें keyword search के लिए आपको कुछ भी पैसा लगाने की ज़रूती है सबसे पहले आपको Google के इंदर जाना है और जो कि आपकी particular industry है जो आपका particular niche है वहाँ पर जाना है और आपको आपको टाइप करना है एक long tail keyword एक एसा keyword जो कि commercially intended keyword हो मतलब कि ऐसा है कि जहां पर कोई अगर traffic आया तो कहीं ने कि आप उस सब पैसा कमा से कर वो क्या चीज़ों होती है best selling products होते है तो मेरे case के दिर में एक example जो कि आपको quickly explain करने के लिए मैं use करूंगा वह imagine किजे कि मैं अगर यहां पर डालता हूं best door sweep for और जै आपको soundproof करना है तो आपके दरवाजय के नीचे जो डूर के sweep आती है वह कौनसी आपको buy करने इस टाइप का guideline का मैं post publish करना चाहता हूं क्या करना है Google में जाना है आपने title paste के जो भी suggestions आते है उसमें से किसे एक पर click किजिए जैसे आप click करते है अगर आपके पास यह plugins already on है जो की installed है and up and active है तो automatically यहाँ पर आपको एक search volume दिखाई देगा तो यहाँ पर हमें दो चीजों का use करना है पहला जो आपको करना है वो है search volume और दूसरा जो आपको करना है वो guys उसका total all in title value तो हमारा search volume US के अंदर specifically 30 हा रहा है अब ही कुछ लोग बलेगे कि यह plugin इंडिया मे काम नहीं करता है तो obviously आपको ऐसे tool use करना है जो इंडिया का data दे वो जो आप use कर सकते हैं कैसे मिलेगा आपको आप telegram group के अंदर ping कीजिए मैं आपको guide करूंगा किसरी के सापको buy करना है तो बाइस यहाँ पर देख सकते है आप इसका total search volume 30 अभी guys क्या होगा इसके लिए एक Excel sheet है जो मैं आपको दूँगा obviously यह Excel sheet मुझे duck running के through ही मिली हुई है और यह बहुत ही आपका काम easy कर देती है अभी क्या करना है आपको यह particular keyword जिस पर हमने research किया उस particular keyword को copy करना है और आपको as a keyword idea यहाँ पर देजाना आप चलिए मैंने यह वाला keyword एक search किया है और imaging कीजिए मै इसको delete करता हूँ and I'm going back और यह वाला keyword हमने search किया है उस keyword का जिसका search volume 30 है मैं यहाँ पर आउंगा इसको paste कर दूँगा और इसका search volume कितना है मैं यहाँ पर type करूँगा automatically इसका search volume मिला 30 अभी हमें चाहिए उसका all in title value तो आपको क्या करना है इसके आगे कितरा पाना है all in title को type करना है और देखना है इस keyword को कितने सारे पोस्ट है जिन्होंने title में use किया है मतलब कि जो targeted है उसी particular query को इसलिए मैं आपर बोलता है यहाँ पर short keyword को आपको use नहीं करना है long keyword use करना है तो यहाँ पर हमें results 47 कभी-कभी caching का issue होता है इसलिए हमेशा second page पर जाके देखिए कि कित इतने total results आ रहे हैं मैं guarantee के साथ बोलतो अगर ऐसे keyword आप टार्गेट करेंगे within a 24 hour आप within a 50 position के अंदर आ जाएंगे और सही से target करेंगे तो guys आप 100% top 10 के अंदर आ जाएंगे कैसे आया था मैं किस तरीके से में अपने post call आता हूँ कल एक वीडियो के अंदर जो next video आएगा व इसको थोड़ा सा पिछे की तरफ जाते हैं और साथे साथ आप क्या कर सकते हैं अगर आप उसको यूज नहीं कर सकते हैं तो अपना आईए उबर सजेस्ट के अंदर जा करके हिट कीजिए search कीजिए यह automatically आपको सारे search volume list करके देदेगा तो यहां से भी compare करेंगे क्योंकि ज तो चलिए इसको देखते है किसका search कितना आ रहा है कितना all in titles की value आ रही है इसे पहले 47 दिखा रहाता रही है तो अभी देखते है कि इस particular keyword के लिए all in title की value कितनी आ रही है तो यहां पर देख सकता है 47 आ रही है क्योंकि अभी हम second page पे नहीं गया है अगर मैं थोड़ा सा जा है क्या उसमें changes आता है और obviously यह सारा images पर move हो रहा है मतलब इसमें results कितने बचे है हमारे पास 10 तो आपको यहां पर type करना है 10 और check करना है कि इसका exactly यहां पर value कितना आता और यह value कैसा calculate होता है यह value calculate होता है all in title divided by search volume इसके हिसाब से value आता तो यहां पर value हमें आ रहा है 0.33 औ और आपको दियांद रखना यह value हमेशा 0.25 से नीचे आना चाहिए 0.25 से नीचे इसा है क्यों कि अगर आप यहां पर maximum value रखते है 63 इसकी value maximum हमारी 250 है उससे ज्यादा अपने को जाना नहीं है अगर दोनों को divide करते है तो result आता है 0.25 मतलब कि अगर आप 0.25 ratio का use करते है जित इतना उसका result कम होगा उतने ही लोगों ने कम post उसके लिख रखे हैं तो आपका post कईना के top 50 के अंदर तो तुरहन पब्लिश करता ही आ जाएगा तो यह इसका criteria है इसके वज़से इसका volume 250 fix रखा गया है और यहां पे maximum 63 आपको results आना चाहिए तो guys इस तरह के सापको keyword search करना ह है अगर आपको पहला keyword सा ढूंडा आपको नहीं मिला अभी क्या करना है बहुत सरह से ideas है जो आप self search कर सकते कैसे search करना है आपको डाल करके देखना है आपका keyword और देखना है कि उसके कितना results आते है जैसे के माल लीजेए कि पहला मैंने search कर लिया ओके अभी मुझे पता चला कि चलो इसका जो value आ रहा है वो कहीं है 0.33 उसके आप आ रहा है तो मैं इसको target नहीं कर सकता हो रहा है तो अभी मुझे क्या करना है इसको हटा देना है इसको हटाने के बाद दूसरा Google से पूछने है आपको और सब्सक्राइशन के पास में है और उब आपको बहुत सर वहां पर results दिखाएगा रहा है और यह जो Excel sheet है वो मैं आपको कुछ देनों के बाद में इस वीडियो के लिंक के अंदर दे दूँगा लेकिन अभी जिन जिन लोगों ने यहां पर registration करके रखा है जिसका email ID मेरे पास registered है मैं सबको email shoot करूँगा और सबको य यहां पर Google के suggestions का वेट करेंगे और यहां पर देखते हैं बहुत रहा है तो आपकी बार हम यूज करेंगे बैस्ट दोर स्वेफ पॉर स्वेफ पॉर बस ओके और यहां पर चेक करेंगे कि exactly इसका search volume कितना आ रहा है फिर इसको all in titles search करेंगे और चेक करेंगे देखिए इसके इसका search volume कितना आता है और इसका search volume कितना आता है और इसका all in title value कितना आता है वो हम वाप insert कर देंगे यह कहीं ने के tool calculation में बहुत time लगा रहा है तो wait and watch otherwise आप क्या कर सकते है यहां पर आना है और यहां पर आने के बदद और इसका अपने को all in title निकालना है और मैंने इसको एंटर किया तो यह मेरा keyword है उसका search volume था 40 मैं यहां पर रख लूँगा 40 और 40 है मतलब पहला रूल हमारा qualified है less than 250 होना चाहिए that is perfect मतलब इसका कितना भी search volume कम हो यह particular query का search volume में अगर आपका पूरा post rank हो जाता तो चोटी-चोटी-चोटी इसके बहुत सरा keyword rank होने लगते तो आपको डरदा नहीं कि 40 search volume में महीने का और जितना low search volume आप टार्गेट करे देख सकते हैं यहां पर about 26 results और यहां पर आपन page number 2 पर जाके देखेंगे कि caching की वज़े से 26 original है या उससे भी कम है तो चलिए page number 2 पर जाके देखते हैं कि exact इसके total results कितना आ रहा है all in title के तो let's wait और देख सकते हैं यहां पर just 11 results तो आपको यहां पर आना है और यहां पर आक करता हूं कि इसके पीछ आप जाएं तो थोड़ा और variation प्राइ किजिए कि इसके अंदर और क्या variation हो चाहता है जिसकी वैसा 0.25 से नीचे लेकर क्या सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर best blogging ideas यह कहीं तो मैंने सर्च किया इसका 19 all-in title है 110 इसका search हो लिए मैं इसका जो data निकाला है वो कहीने के 0.17 है अभी मैं इस keyword को target करके automatically एक अच्छा blog लिख सकता हूं जहां पर ranking के chances 99% है और वो कैसे है किस तरीके से मैंने किया कैसे वो site कितना earning कर रहे हैं यह मैं आपको next video मैं बताऊंगा जा बहुत साथ लोग earning का भी weight कर रहे हैं तो कहीने के एक Amazon affiliate से earning कल देते हैं पास दस जार बे मिलते हैं तो कुण सा वेस्ट है क्योंकि यह success rate आपकी बढ़ा देता है अभी देख लिजए यहाँ पर मैंने टाइप किया best blogging ideas यह कहीने के search कर रहा है इस taking bit longer time आप यहाँ पर आ सकते हैं uber suggested keyword ideas निकाल सकते हैं आपको next video के अंदर बताऊंगा I hope कि आपके funda समझ में आगे है कि कैसे करना है all in title निकालना है search volume की value 250 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और all in title की value 63 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए तो फिकर आप धियान में रखेंगे तो automatically आप 0.25 की range में हैं और जब यह combination अगर आप और यूस करते 0.21.20 पी लेके आते हैं guaranteed अपका post rank होगा within a 24 over rank होगा मैंने तो ऐसा देखा है कि अभी published किया दो गनिटे के अंदर जाके देख रहा हूं और top 10 के अंदर post rank हो रहा है देखना है भरोसा नहीं हो रहा है next video के अंदर बने रही है और type करके comment करके बताए यार कैसा ल लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो comment कीजिए like कीजिए share कीजिए आज के लिए इतना फिर में लेंगे एक लिए वीडियो के अंदर अब तर के लिए चाए